हाय प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। Welcome to Ajay Vidyagyan YouTube channel और एक और कमाल के फ्रेश वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आप सभी के लिए नवोदय विद्यालय क्लास सिक्स वाले बच्चों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं, गणित के, मैथ के, जो नवोदय की परीक्षा में पक्का आने वाले हैं। इस बार नवोदय की जो परीक्षा हो रही है आप सभी को पता है 18 जनवरी 2024 को, अ, 18 जनवरी 2025 को ये नवोदय विद्यालय की परीक्षा होने वाली है कक्षा छह की सभी बच्चों की। तो जितने भी मेरे प्यारे छोटे भाई बहन नवोदय की तैयारी कर रहे हैं, जिन्होंने फॉर्म डाला है, इस वीडियो को आप पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपकी मैथ और, और भी ज्यादा स्ट्रांग होने वाली है। आप गणित के सवाल चुटकियों में हल करने वाले हो। और मैं इस वीडियो में वही क्वेश्चन लेकर आया हूं जो नवोदय की परीक्षा में पक्का पूछे जाने वाले हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, उसको देखते हैं और करते हैं। ये क्वेश्चन आपको कहीं और नहीं मिलने वाले हैं क्योंकि क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन आप देखेंगे, इसको थोड़ा सा संख्या दे रखी है, यहाँ पर संख्या है छप्पन, छप्पन सात नौ आठ एक दो जीरो में छह का स्थानीय मान क्या होगा। तो बहुत बड़ी संख्या है, ओके। तो यहाँ पर मैं अंक लिख लेता हूँ एक बार। अंक दे रखे हैं, छप्पन दे रखा है, सात नौ सेवेंटी नाइन और एट्टी वन टू जीरो। इसमें छह का स्थानीय मान पूछा है, यानी कि इसका छह का स्थानीय मान पूछा है। जब भी स्थानीय मान पूछा जाए तो आपको ध्यान रखना है, पहले आपको वो अंक लिखना है जिसका स्थानीय मान पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर छह का मान पूछा जा रहा है। अब आपको देखना है कि छह है कहाँ, तो छह हमारा यहाँ पर पांच के बाद है। अब छह के बाद जितने भी अंक हैं उतने आपको जीरो लगाने हैं। तो यहाँ पर कितने अंक हैं, देखो दो चार छह, ये अंक है, एक सात नौ है, एक इक्यासी है, एक बीस है। तो टोटल छह के बाद जितने भी अंक हैं उतने ही जीरो आपको लगाने हैं। तो यहाँ पर छह अंक है तो हम छह जीरो लगाएंगे, एक दो तीन चार पांच और ये हमारा छह। तो कितने जीरो लगा दिए हमने, छह जीरो लगा लिए। तो आप देख लो कि जो संख्या हमको यहाँ पर मिल रही है ये वाली मिल रही है, कहाँ पर है ऑप्शन में आप देख लो, ऑप्शन नंबर ए में है, ए में बिल्कुल नहीं है, ऑप्शन नंबर बी में बिल्कुल सही है, क्योंकि बी के आप देखो छह के बाद, छह के बाद कितने जीरो हैं, तीन और तीन छह जीरो, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, तो इस तरीके से नवोदय की परीक्षा में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगला क्वेश्चन हमारा ये वाला।
आज हम बात करने वाले हैं जवाहर नवोदय विद्यालय की BEST BOOK के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। ये बुक नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा 2025 के लिए न्यू बुक है। यहाँ पर इस बुक की खास बात आपको बता देता हूँ, आपको ये बुक को क्यों खरीदना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे इसमें 2500 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न मिलने वाले हैं, हल व्या-, हल व्याख्या सहित, यानी कि सोल्यूशन के साथ आपको इसमें 2500 से ज़्यादा क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि नवोदय विद्यालय की परीक्षा को पास करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। छह प्रैक्टिस सेट आपको इस बुक में मिल जाएंगे और हल सहित प्रैक्टिस सेट आपको इस बुक में मिलने वाले हैं सोल्यूशन के साथ। यहाँ पर और 2014 से लेकर 2014 से लेकर 2024 तक के सॉल्वर्ड पेपर आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। टोटल 12 सॉल्वर्ड पेपर आपको मिलने वाले हैं। उसी के साथ लास्ट ईयर यानी कि जो 2024 में फेज वन का जो एग्जाम हुआ था 4 नवंबर को हुआ था और फेज टू का जो एग्जाम हुआ था बीस जनवरी को आपको एग्जाम हुआ था, उसका सभी का यहाँ पर आपको पेपर मिलने वाला है, सॉल्वर्ड पेपर मिलने वाला है, ठीक है, बारह सॉल्वर्ड पेपर मिलने वाला है, पिछले साल का दोनों फेज का यहाँ पर आपको सॉल्यूशन के साथ पेपर मिलने वाला है। और यहाँ पर इस बुक की और खास खास बात आपको बता देता हूँ, इस बुक में आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। जैसे कि आप यहाँ देखोगे, यहाँ पर आपको पिछले साल का बीस जनवरी फेज टू का एग्जाम का क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा सोल्यूशन के साथ। काफी अच्छे से बुक को तैयार किया गया है। अगर आप इस बुक को खरीदना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, आप यहाँ वहां से जाकर डायरेक्ट इस बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो। उसी के साथ साथ नवोदय विद्यालय के चक्षु प्रकाशन के प्रैक्टिस सेट भी आते हैं, जिसे लगाकर आप अपनी तैयारी और भी मजबूत कर सकते हो, अपनी तैयारी और भी स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। तो दोनों के लिंक आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएंगे, जाइए प्रैक्टिस और प्रैक्टिस सेट और बुक दोनों खरीद लीजिए। Thank you.
चार अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का योगफल कितना होगा? Option A, option B, option C, option D. क्या होने वाला है? ठीक है, तो देख लेते हैं। सबसे पहले सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? तो मैंने सब कुछ कराया है नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, ये क्या हो गई? बड़ी संख्या। और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी? एक के बाद तीन जीरो, ये चार अंकों की सबसे छोटी संख्या हो गई। अब क्या पूछा है? इसका योगफल पूछा है, तो हम प्लस करेंगे। तो सिंपल नौ लिखेंगे, फिर नौ लिखेंगे, फिर नौ लिखेंगे, नौ और एक दस, दस हजार नौ सौ निन्यानवे जिसमें हो वो आपका राइट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर सी में आप देखोगे दस हजार नौ सौ निन्यानवे ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, ये हमारा सी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, दुकानदार ने क्या है, क्वेश्चन को पढ़ेंगे ध्यान से, थोड़ा मैं कर लेता हूं। अगला क्वेश्चन, ये हमारा तीसरा क्वेश्चन है। एक दुकान, बच्चों एक रिक्वेस्ट है हमारे चैनल पर, हर शाम सुबह सुबह हर शाम सुबह शाम हर दिन सुबह शाम छह बजे हमारे चैनल पर एक नई वीडियो आ जाती है, चाहे वो शाम के छह बज रहे हों चाहे सुबह के छह बज रहे हों। तो हर दिन आप नवोदय की तैयारी करना चाहते हो तो हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, क्योंकि सुबह शाम हमारे चैनल पर नई वीडियो डाली जाती है नवोदय की तैयारी के लिए। तो तीसरा क्वेश्चन है, एक दुकान एक एक दुकानदार ने तीन सौ छप्पन किताबें एक लाख निन्यानवे हजार चार रुपए में खरीदी, तो बताओ एक किताब का मूल्य कितना होगा। तो इजी है, लेकिन आपने क्या करना है, देखो करना क्या है, एक लाख निन्यानवे हजार जो चार रुपए हैं उसके आप भाग करो किससे, तीन सौ छप्पन से। किससे भाग करनी है, तीन सौ छप्पन से। आपका एक किताब का मूल्य निकल के आ जाएगा कि कितना एक किताब का मूल्य यहाँ पर आया है। तो जब आप इसकी भाग करोगे एक लाख निन्यानवे हजार की, ये है एक लाख निन्यानवे हजार चार रुपए की भाग करोगे आप किससे, तीन सौ छप्पन से, तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा पांच सौ उनसठ। कितना आएगा, पांच सौ उनसठ। Option number D correct answer है, आप भाग करके देखिएगा। अब एक कमाल की मजेदार बात आपको बताऊं, देखिए नवोदय विद्यालय में इस बार बहुत ज्यादा कम जो कंपटीशन है बहुत टफ रहने वाला है, बहुत ज्यादा हार्ड पेपर बनने वाला है, ये बात मैं आपको बता रहा हूं। अब मैं देखना चाहता हूं कि कौन-कौन बच्चे इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। ये क्वेश्चन मैं आपको एज ए होमवर्क के रूप में दे रहा हूं। अब होमवर्क का मतलब ये नहीं कि कॉपी पे लिखा है फिर चेक करवाना है, मुझसे ऐसा नहीं करना है बच्चों। बस वीडियो के नीचे अपना नाम लिखना है कि मेरा नेम ये है, और ये जो क्वेश्चन मैं आपको ये वाला दिया है, ये आई थिंक कितने क्वेश्चन करवा चुका हूं, एक दो, तीन, ये तो हमारा कौन सा क्वेश्चन है? नंबर चौथा क्वेश्चन है। तो चौथे नंबर का ऑप्शन ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा, वो वीडियो के नीचे कमेंट करना है। तो क्वेश्चन देख लो, किसी स्कू, आ, किसी स्कूल के बच्चों को बत्तीस, साठ तथा अड़तालीस की टोलियों में बांटा जा सकता है। तो बताओ स्कूल में कम से कम कितने बच्चे होंगे? Option A, option B, option C, option D. तो इस वीडियो के नीचे आप इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट कीजिए, अपना नाम लिख के। जो जो बच्चे आंसर कमेंट करेंगे, जैसे चौथे का आप मान लीजिए आपका बी आ रहा है तो आप अपना नाम लिख रहे, नाम लिखिए पहले, नेम, और चौथे क्वेश्चन का आंसर बी आएगा, सी आएगा, वो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट कीजिए। और मैं देखना चाहता हूं कि किन किन बच्चों की तैयारी नवोदय की बेहतरीन चल रही है। ओके, अब हमारा अगला क्वेश्चन ये वाला आ गया है, सरलीकरण में से क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन है, चार बटे नौ गुणा छः बटे चार है गुणा पाँच बटे आठ है, बराबर में पूछा है क्या आएगा। तो सिंपल है, देखो इस क्वेश्चन को मैं जूम करके कर, करवा दूंगा अभी। क्या करेंगे, चार से तो चार कटेंगे, ठीक है, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, दो पंजे दस, तीन अट्ठे चौबीस, और कट जाएगा, दो पंजे दस और ये बारह, पाँच बटे बारह आ जाएगा। किसमें दे रखा है, ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है। अब मुझे नहीं पता कि आप कैसे सॉल्व करते हो, मैंने जिस तरीके से सॉल्व किया उसी तरीके से आपको करना है। देखो मैंने क्या किया, चार बटे नौ था गुणा छः बटे चार था गुणा पाँच बटे आठ था। मैंने क्या किया, चार से चार काट लिया, उसके बाद इसको काट लिया हमने तीन से, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ। अब दो और पाँच की मैंने गुणा कर ली, दस आ जाएगा, और तीन और आठ की गुणा की चौबीस आ जाएगा। अब फिर से मैंने दो से काटा, दो पंजे दस और बारह दूनी चौबीस, तो पाँच बटे बारह मेरा इस प्रकार आया है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है। Option number A is correct answer. अब देखते हैं ये वाला क्या है। देखो ये आया दशमलव में से। अब सिंपल है, इसमें आपने कुछ बहुत कुछ नहीं करना है, बस इसको क्या करना है, जोड़ना है। ये देख रखा है एक सौ तेईस पॉइंट पचहत्तर प्लस अट्ठावन पॉइंट पाँच प्लस एक सौ सड़सठ पॉइंट एक, ठीक है। तो ये सवाल दे रखा है। अब देखो इस क्वेश्चन में मैं दो तरीके से आपको बता दूंगा, दो तरीके से आप जोड़ सकते हो इसको। जो भी क्वेश्चन दे रखा है इसको आप दो तरीके से जोड़ पाएंगे। अब एक, एक तरीका ये है कि आप एक, एक बार में सभी को जोड़ लीजिए, उसके बाद आप पॉइंट इसमें लगा दीजिए, उस तरीके से आप कर सकते हो। नहीं तो आप क्या करो कि पॉइंट में ही आपको जोड़ना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, पॉइंट में ही आपको जोड़ना पड़ेगा। अब जिसमें भी ये दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखो क्या करना है, एक सौ हम लिखते हैं, अब मैं सबसे बड़ा लिखूंगा यहाँ पर, आप सबसे बड़ा लिख लो। ये यहाँ पर दो चीज़ें सबसे बड़ी हैं, एक सौ सड़सठ पॉइंट एक और एक सौ तेईस पॉइंट पचहत्तर, ये दो चीज़ें बड़ी हैं। तो मैं क्या करता हूँ कि मेरे को इसको क्या करना है, जोड़ना है। तो सिंपल है, जोड़ने के लिए आप क्या करोगे, एक सौ सड़सठ पॉइंट एक और एक सौ तेईस, सॉरी कितना है हमारा, एक सौ तेईस, एक सौ तेईस पॉइंट पिचहत्तर। अब आप लिखते जाओ, अब यहाँ पर आप जीरो लगा सकते हो। हम क्या कर रहे हैं, पहले इन दोनों को जोड़ रहे हैं, इनको बड़े बड़े को, तो हम इसको जोड़ेंगे तो ये हमारा पाँच आएगा और ये हमारा आठ आ जाएगा, पिचासी, ठीक है, क्लियर है।
और यहाँ पर सात और तीन दस हो जाएगा, हासिल एक, सात और दो नौ हो जाएगा, दो सौ नब्बे पॉइंट पिचासी, कितना आया? दो सौ नब्बे पॉइंट पिचासी। अब हमारा बचा क्या है? यहाँ पर बचा है अट्ठावन पॉइंट पाँच, तो हम लिखेंगे अट्ठावन पॉइंट पाँच, इस तरीके से हम लिख सकते हैं। क्लियर है? तो पाँच और पाँच दस, ये हमारा आगे आगे भी कुछ रह जाएगा आई थिंक. देखो ये वाला, ये वाला जो पार्ट है और ये वाला जो पार्ट है, सिंपल मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि यहाँ पर इसको जोड़ने से पहले जो जितना भी दे रखा है एक सौ तेईस पॉइंट पिचहत्तर, इसको आपको पहले लिखना है एक सौ तेईस पॉइंट पिचहत्तर, उसके बाद आपको लिखना है एक सौ सड़सठ पॉइंट एक, इस तरीके से आपको लिखना है। उसके बाद आपको लिखना है उससे छोटा अट्ठावन पॉइंट पाँच। अब आप जोड़ेंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आपको बनाना है। तो हम इसको जोड़ेंगे तो हमारा आएगा पाँच आ जाएगा, पाँच का पाँच आ जाएगा, और सात और एक आठ, आठ और पाँच तेरह, फिर पॉइंट लगाएंगे, ठीक है, हासिल एक उधर चला जाएगा, तो सात और चार ग्यारह, और ग्यारह और आठ अट्ठा ग्यारह, सॉरी ये चार हो जाएगा, सात और चार ग्यारह, और ग्यारह और आठ उन्नीस हो जाएगा, फिर हासिल एक इधर इधर चला जाएगा, तीन और तीन छः तीन नौ और नौ पाँच चौदह, ठीक है, एक सौ एक इधर चला जाएगा, दो और एक तीन, ठीक है, तो हमारा इधर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, तो हमारा आएगा तीन सौ उनचास पॉइंट पैंतीस, ये हमारा आ जाएगा आंसर। आप इस तरीके से जोड़ोगे तो ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। हमने क्या करना है कि जिस तरीके से ये एक सौ तेईस पॉइंट पचहत्तर है, सबसे पहले ये आपको लिखना है एक सौ तेईस पॉइंट पचहत्तर, उसके बाद इसे छोटा लिखना है एक सौ सड़सठ, एक सौ सड़सठ पॉइंट एक, उसके बाद इसको लिखना है अट्ठावन पॉइंट पाँच, ये आप लिखोगे, उसके बाद आपको जोड़ना है तो आपका option number A correct answer आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि 15 किलोग्राम गेहूं का मूल्य तीन सौ पैंतालीस रुपये हो तो बताओ 3 किलोग्राम गेहूं का मूल्य कितना होगा। तो इजी है, तो 345 15 किलो का कितना है 345, तो एक किलो का अगर आपको पता करना है तो 15 से आपको भाग करनी पड़ेगी, तो 15 दूनी तीस बचा चार, पंच, पंद्रह दिया पैंतालीस, तो एक किलो का है तेईस, तो इन्होंने तीन, तीन का पूछा है तो तेईस की तीन से गुणा कर लो, तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, उनहत्तर, उनहत्तर रुपये आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, तो सी हमारा करेक्ट आंसर है। अब अगला क्वेश्चन है ये वाला, यदि लास्ट क्वेश्चन हमारा इस वीडियो का, देखते हैं कौन कौन बच्चे इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाते हैं। यदि मनोज एक कार रुपए चार लाख पैंसठ हजार में खरीदकर उसे दो साल बाद रुपए तीन लाख पिचासी हजार में बेच देता है तो बताइए उसे कितनी हानि या फिर लाभ हुआ। तो चार लाख पैंसठ हजार में खरीदी, तीन लाख पिचासी हजार में बेची, तो ऑफकोर्स उसको क्या हुआ है, घाटा हुआ है, हानि हुई है। अब हानि हुई कितने की है, देखो लाभ वाले तो होंगे नहीं, ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा, और डी और ए हो सकता है। हानि हुई है, क्लियर है, तो डी और ए में हानि दे रखे ऑप्शन, तो आपको क्या करना है, चार लाख आप क्या करो, चार लाख चार सौ पैंसठ में से डायरेक्ट तीन सौ पिचासी घटा दो, आपका राइट आंसर आ जाएगा। अभी देखो पाँच में से पाँच का जीरो और सोलह ये आठ, तो हमारी अस्सी हज़ार की क्या है, हानि हो जाएगी, ठीक है। चार सौ पैंसठ में से तीन सौ पिचासी घटाओ, उसके बाद आप जीरो लगा लो, आपको पता है। तो हमारी अस्सी हज़ार की क्या, सॉरी यहाँ पर, यहाँ तो कोई अस्सी हज़ार का कोई ऑप्शन है ही नहीं। अब यहाँ पर चार, सॉरी पूरा हमको लिखना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, जो चार लाख पैंसठ हज़ार हमको दे रखा है वो आपको पूरा लिखना पड़ेगा। उसमें से फिर कितना माइनस करना है, तीन लाख पिचासी हज़ार आपको माइनस करना पड़ेगा, तब आपका राइट आंसर होगा। तो बताइए उसे कितनी लाभ यहाँ हानि हुई। अब उसने क्या किया, एक मनोज ने कार चार लाख पैंसठ हज़ार में खरीद कर उसे दो साल बाद आना आना तो इतना ही चाहिए, क्योंकि अगर आप इसमें से चार लाख पैंसठ हज़ार में से तीन लाख पिचासी हज़ार जब आप घटाओगे तो आपका आंसर कितना आएगा, अस्सी हज़ार आएगा। कितना आएगा, अस्सी हज़ार आएगा। लेकिन अस्सी हज़ार यहाँ पर केवल लाभ दे रखा है, हानि नहीं दे रखी है। तो इस सवाल में थोड़ा डाउट भी हो सकता है, क्योंकि उसने क्या किया है, दो साल दो साल तो उसने चलाई है, अगर दो साल उसने चलाई है, अगर दो साल चलाने के बाद भी उतने रुपए में बेच दिए तो मुझे नहीं लगता कि उसको कोई हानि वगैरह हुई है। लेकिन अगर सवाल की दृष्टि से देखा जाए बच्चों तो उसको हानि हुई है, बिल्कुल इस बात में कोई कमी नहीं है कि उसको हानि नहीं हुई है। तो अस्सी हज़ार का आप बताइए इस वीडियो के नीचे इसका क्या होगा, अस्सी हज़ार का लाभ होगा या फिर हानि होगी। अब ऑप्शन नंबर में केवल लाभ दे रखा है तो भाई ऑप्शन नंबर बी ही हम लगाएंगे, क्योंकि सवाल के अकॉर्डिंग तो हमारा यही आ रहा है। तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करना कि अजय भैया इस सवाल का आंसर ये हो सकता है, और मैं भी देखना चाहता हूँ कि किन किन बच्चों का राइट आंसर आ रहा है। तो जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। Thank you.